जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लेकर आए हैं क्लास 10th इतिहास चैप्टर 7 व्यापार और भूमंडलीकरण का objective prashn, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लाया गया है। और ये बुक का निचोड़ है, यानी चैप्टर 7 का निचोड़ इस प्रश्न में है, यानी कि चैप्टर के अंदर जितने भी प्रश्न बन सका है इसमें बनाया गया है। प्रयास किया गया है कि आपके परीक्षा में एक भी प्रश्न न छूटे। तो अब कम्प्लीटली इस वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा ताकि आप अच्छा से परीक्षा को सफल बना सकें, परीक्षा में सफल हो सके। अगर इसके पहले वाले चैप्टर 1 से लेकर के 6 तक का चैप्टर का वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। चलिए प्रश्नों की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या एक, एक नंबर प्रश्न लिखा है कि पेरिस समझौता कब हुआ था? पेरिस समझौता कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ख, 1919 ईस्वी में हुआ था पेरिस समझौता। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 2, दूसरा प्रश्न लिखा है कि जी एट की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन आपके सामने है 1975 ईस्वी, ख 1977, ग 1978 और घ 1979 ईस्वी। आंसर यदि पता है तो आप लोग कमेंट करके बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा 1975 ईस्वी हो जाएगा। और एक बात इसमें ध्यान रखना क्या है कि इस मंच की स्थापना फ्रांस द्वारा 1975 में समूह जी के नाम से विश्व के सबसे धनी राष्ट्रों की सरकारों के साथ मिलकर की थी। यह राष्ट्र थे France, Germany, Italy, Japan, Britain और संयुक्त राज्य अमेरिका। 1976 में इसमें कनाडा को शामिल कर लिया गया और मंच का नाम बदलकर जी सेवन कर दिया गया, यानी कि समूह सेवन कर दिया गया। उन्नीस सौ संतानवे में इसमें रूस भी शामिल हो गया और इस मंच का नाम बदलकर जी एट कर दिया गया, यानी कि समूह एट कर दिया गया। इस प्रकार से जी एट की स्थापना की गई थी। चलिए अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 3 की ओर। 3 नंबर लिखा है कि भारत में अकाल कब पड़ा था? भारत में अकाल कब पड़ा था? तो आप लोगों को बताना है कि भारत में अकाल कब पड़ा था। ऑप्शन सामने 1850 से 1920 के बीच, 1860 से 1920 के बीच, 1870 से 1920 के बीच और 1870 से 1930 के बीच। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क, 1850 से 1920 के बीच में अकाल पड़ा था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 4। चौथा प्रश्न लिखे, गुलामी प्रथा का प्रचलन किस देश में था? गुलामी प्रथा का प्रचलन किस देश में था? ऑप्शन क भारत, ख चीन, ग अमेरिका, घ रूस। तो गुलामी प्रथा का प्रचलन जो था अमेरिका में था। राइट आंसर ऑप्शन ग हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 5। पांचवा प्रश्न लिखा है कि सम-, साम्यवादी गुट का अगुआ देश कौन था? साम्यवादी गुट का अगुआ देश कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन घ, सोवियत संघ था।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छः। छठा प्रश्न लिखा है कि चटनी म्यूजिक किस देश में मशहूर था? चटनी म्यूजिक किस देश में मशहूर था? ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन क लिखा है कि मॉरिशस में, ख चीन में, ग मियाद और गुयाना में, घ श्रीलंका में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मियाद और गुयाना में, ग राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सात। सातवां प्रश्न लिखा है कि विश्व बाजार के स्वरूप का आकार क्या था? विश्व बाजार के स्वरूप का आकार क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वस्त्र उद्योग। क्या था? वस्त्र उद्योग था। घ राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या आठ। आठवां प्रश्न लिखा है विश्व प्र, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद किसके द्वारा यूरोप की अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ग, यानी कि अमेरिका के द्वारा किया गया। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नौ। नौ नंबर लिखा है कि कच्चा कपास का निर्यात 1800 से अठारह के बीच पाँच प्रतिशत से बढ़कर कितना प्रतिशत हो गया? तो ये कितना प्रतिशत हो गया था? पैंतीस प्रतिशत हो गया था। ख राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दस। दस नंबर प्रश्न लिखा है कि 1820 से 1914 के बीच विश्व व्यापार में कितना गुना वृद्धि हो चुकी थी? कितना गुना वृद्धि हो चुकी थी? तो 25 से 40 गुना वृद्धि हो चुकी थी। राइट आंसर ऑप्शन ख होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या ग्यारह। ग्यारह नंबर लिखा है कि बाजार का स्वरूप विश्वव्यापी किस क्रांति के बाद हुआ? बाजार का स्वरूप विश्वव्यापी किस क्रांति के बाद हुआ? तो औद्योगिक क्रांति के बाद हुआ। राइट आंसर होगा ऑप्शन क। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बारह। अलेक्जेंड्रिया किस सागर के मुहाने पर बसा हुआ था? अलेक्जेंड्रिया किस सागर के मुहाने पर बसा हुआ था? तो लाल सागर के मुहाने पर बसा हुआ था। ख राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तेरह। तेरह नंबर प्रश्न लिखा है कि कर्नला द्वारा ब्रिटेन में किस अनाज को आयात प्रतिबंध कर दिया गया? किस अनाज को आयात प्रतिबंध कर दिया गया था? तो मक्का को दिया गया था। राइट आंसर होगा ऑप्शन ग, मक्का को दिया गया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, चौदह। चौदह नंबर लिखा है कि बृहत उत्पादन की नीति किसने अपनाई? बृहत उत्पादन की नीति किसने अपनाई? तो हेनरी फोर्ड ने अपनाई थी। ग इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। ओटावा सम्मेलन, ओटावा सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? ओटावा सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो ये 1932 में हुआ था। ग राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सोलह। सोलह नंबर प्रश्न लिखा है कि वह देश जिस पर आर्थिक मंदी का प्रभाव बिल्कुल नहीं पड़ा, जिस पर आर्थिक मंदी का प्रभाव बिल्कुल नहीं पड़ा वो देश कौन था? तो वो देश था रूस। राइट आंसर ऑप्शन घ होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह, जर्मनी की क्षतिपूर्ति राशि को किस सम्मेलन में कम कर दिया गया? जर्मनी की क्षतिपूर्ति राशि को किस सम्मेलन में कम कर दिया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रुसेल्स सम्मेलन, घ राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह नंबर लिखा है कि 1923 में विश्व को पूंजी देने वाला दुनिया का सबसे बड़ा कर्जदाता देश कौन था? तो दुनिया का सबसे बड़ा कर्जदाता यानी कर्ज देने वाला देश था अमेरिका था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। उन्नीस नंबर लिखा है कि धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये दादा भाई नौरोजी किए थे। राइट आंसर ऑप्शन ग होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या बीस, रेशम मार्ग कहाँ से आरंभ होता है? रेशम मार्ग कहाँ से आरंभ होता है? तो रेशम मार्ग चीन से आरंभ होता है। ख राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इक्कीस, इक्कीस नंबर लिखा है कि पास्ता सिसली यानी कि इटली में किसके द्वारा ले जाया गया? तो पास्ता किसके द्वारा ले जाया गया था इटली में? तो ये अरबों के द्वारा ले जाया गया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या बाईस, बाईस नंबर लिखा है कि ईस्ट इंडिया कंपनी भारत से अफीम का निर्यात किस देश को करती थी? तो अफीम का निर्यात किस देश को करती थी? चीन को करती थी। ख राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तेईस, आलू अकाल किस देश में पड़ा था? आलू अकाल किस देश में पड़ा था? तो आलू अकाल आयरलैंड में पड़ा था। इसका क राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चौबीस, आयरलैंड में आलू अकाल कब हुआ था? अब ये बताना है कि आयरलैंड में आलू अकाल कब हुआ था? तो ये 1845 से लेकर के अठारह सौ उनचास के बीच में हुआ था। ग राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पच्चीस, धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन किस भारतीय राष्ट्रवादी नेता ने किया था? ये क्वेश्चन दो बार हो चुका है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छब्बीस, छब्बीस नंबर प्रश्न लिखा है कि कर्ण ला किस देश में पारित किया गया? कर्ण ला किस देश में पारित किया गया था? तो ये ब्रिटेन में पारित किया गया था। राइट आंसर ऑप्शन ख होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सत्ताईस, सत्ताईस नंबर लिखा है कि दी कॉमर्स ऑफ नेशन नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? दी कॉमर्स ऑफ नेशन नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो कार्डलिफ थे। राइट आंसर ग हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या अट्ठाईस, अट्ठाईस नंबर लिखा है कि भारत में केनाल कॉलोनी किस प्रांत में बनाई गई? भारत में केला, केनाल कॉलोनी जो थी किस प्रांत में बनाई गई थी? तो ये पंजाब में बनाई गई थी। घ राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
उनतीस, बृहद उत्पादन व्यवस्था किस देश में आरंभ हुई? बृहद उत्पादन व्यवस्था किस देश में आरंभ हुई? तो अमेरिका में आरंभ हुई थी। क राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तीस, अलेक्जेंड्रिया नगर की स्थापना किसने किया था? तो अलेक्जेंड्रिया नगर की स्थापना सिकंदर ने किया था। ख राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है इकतीस, इकतीस नंबर लिखा है कि भूमंडलीकरण शब्द का इजाद किसने किया? भूमंडलीकरण शब्द का इजाद किसने किया था? तो जॉन विलियमसन ने किया था, जॉन विलियमसन ने किया था। घ ग राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बत्तीस, न्यू डील को किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने लागू किया? न्यू डील को किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने लागू किया था? तो रूजवेल्ट ने किए थे। इसका क राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तैंतीस, तैंतीस नंबर लिखा है कि यूरोप में कौन सी संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ख, यूरोपीय इकोनॉमिक कम्युनिटी, यूरोपीय इकोनॉमिक कम्युनिटी के हुआ था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौंतीस, भूमंडलीकरण शब्द का सबसे पहले इस्तेमाल अमेरिका ने कब किया था? अब ये बताना है कि भूमंडलीकरण शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले अमेरिका ने कब किया था? तो भूमंडली भूमंडलीकरण शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले अमेरिका ने उन्नीस सौ नब्बे में किया था। इसका क राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पैंतीस, अमेरिका के किस क्षेत्र को सोने का शहर कहा जाता है? अमेरिका के किस क्षेत्र को सोने का शहर कहा जाता है? तो एल डोराडो को सोने का शहर कहा जाता है। इसका ग राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छत्तीस, अमेरिका के विश्व व्यापार केंद्र पर आतंकवादी हमला कब हुआ था? विश्व व्यापार केंद्र पर आतंकवादी हमला कब हुआ था? तो ग्यारह सितंबर 2001 को हुआ था। इसका राइट आंसर ऑप्शन क हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सैंतीस, ट्रांसवाल अफ्रीका के स्वर्ण खानों तक पहुंचने में किसे सफलता मिली थी? तो ये स्टैनली को सफलता मिली थी। इसका घ राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या अड़तीस, अड़तीस नंबर प्रश्न लिखा है कि विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई? तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। इसका राइट आंसर ऑप्शन क हो जाएगा। और किस तारीख को हुआ था? तो याद रखिएगा एक जनवरी को। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या उनतालीस, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है, वाशिंगटन में है, वाशिंगटन डीसी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चालीस, चालीस नंबर लिखा है कि यूरोपीय इकोनॉमिक कम्युनिटी की स्थापना कब की गई?
इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में की गई थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इकतालीस। इकतालीस नंबर लिखा है कि सार्क का मुख्यालय कहाँ है? सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय काठमांडू में है। ख राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बयालीस। एशियाई विकास बैंक की स्थापना की गई। एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब की गई थी इसे बताना है। तो ऑप्शन आपके सामने दिख रहा है, ऑप्शन के अनुसार आप लोग आंसर बता सकते हैं, कमेंट करके जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा दिसंबर उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी को। और तारीख पूछे तो तारीख भी याद रखिएगा उन्नीस तारीख को। तारीख क्या याद रखना है? उन्नीस तारीख, यानी उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छाछठ को इस बैंक की स्थापना की गई थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तैंतालीस। एपेक को voice for the Asia Pacific in world affairs यानी विश्व मामलों में एशिया प्रांत की आवाज़ किसने कहा था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बॉब हॉक ने किया था। किस कहा था? किसने कहा था? बॉब हॉक ने, यानी कि ग राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, चौवालीस। चौवालीस प्रश्न लिखा है कि विश्व बैंक का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? स्थान बताना है तो स्थान कौन सा है? वाशिंगटन डीसी है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पैंतालीस। पैंतालीस में लिखा है कि बर्लिन सम्मेलन में यूरोपीय राष्ट्रों द्वारा अफ्रीका का बंटवारा कब हुआ था? अफ्रीका का बंटवारा कब हुआ था? तो अठारह सौ चौरासी पचासी के आसपास हुआ था। इसका राइट आंसर ऑप्शन ग हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छियालीस। ओपेक की स्थापना की गई थी। ओपेक की स्थापना कब की गई थी ये बताना है। उन्नीस सौ साठ ईस्वी में की गई थी। अगर परीक्षा में तारीख पूछते तो याद रखिएगा कि चौदह सितंबर उन्नीस सौ साठ को किया गया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सैंतालीस। दक्षेस की स्थापना कब की गई थी? दक्षेस की स्थापना कब की गई थी? तो इसका राइट आंसर याद रखना है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी। अगर तारीख पूछते तो तारीख के लिए याद रखना है आठ दिसंबर को, आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को दक्षेस की स्थापना की गई थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अड़तालीस। भारत में नई आर्थिक नीति की घोषणा कब की गई? भारत में नई आर्थिक नीति की घोषणा कब की गई? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी नई आर्थिक नीति की घोषणा। ख राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचास। उनचास नंबर लिखा है कि जी सतहत्तर की स्थापना कब की गई? जी सेवेंटी सेवन की स्थापना कब की गई? तो उन्नीस सौ चौंसठ में जी सेवेंटी सेवन की स्थापना की गई थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पचास। पचास नंबर प्रश्न के विश्व व्यापार, विश्व बाजार के रूप में कौन सा शहर पहले उभर कर आया? विश्व बाजार के रूप में कौन सा शहर पहले उभर कर आया? तो उस शहर का नाम था अलेक्जेंड्रिया। का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, इक्यावन। इक्यावन नंबर लिखा है कि आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति कौन थी? अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति का नाम था औद्योगिक क्रांति। ख राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बावन। बावन नंबर लिखा है कि विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में किस समय से आरंभ हुआ? ये बताना है कि विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में किस समय से आरंभ हुआ था? तो अठारहवीं शताब्दी से आरंभ हुई थी। ख राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, तिरपन। तिरपन नंबर लिखा है कि विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष आरंभ हुआ था? तो ये उन्नीस सौ उनतीस में आरंभ हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ख ग। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौवन। गिरमिटिया मजदूर बिहार के क्षेत्र किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? ये बताना है कि गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? तो पश्चिमी क्षेत्र से भेजे जाते थे। ख राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पचपन। आर्थिक संकट मंदी के कारण यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ? तो फांसीवादी नाजीवादी शासन प्रणाली का उदय हुआ। ग राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन। छप्पन लिखा है कि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन 1944 में हुआ था। इसका ग राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या संतावन। भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई? भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई? तो 1990 ईस्वी के दशक में हुआ था। इसका क राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अंठावन। अंठावन लिखा है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूरोप में कौन सी संस्था का उदय आर्थिक प्रादुर्भाव को समाप्त करने के लिए हुआ? आर्थिक दुर्प्रभाव को समाप्त करने के लिए हुआ तो यूरोपीय संघ। राइट आंसर होगा ऑप्शन घ। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या उनसठ। प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? ये बताना है कि प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ख, रेशम मार्ग से होता था। तो आज इतना ही रहने देते हैं, इतना ही प्रश्न इस चैप्टर से बनाया गया है। और ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा, लगा हो तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, धन्यवाद।